हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये world geography NCERT का डिस्कशन है। हमारा टॉपिक चल रहा है ओशेनिया महाद्वीप अध्याय सिक्स। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि world geography NCERT बुक का पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो आज जो है सबसे पहले New Zealand के बारे में DISCUSS करेंगे। तो देखिए, अगर बात करें तो New Zealand जो है दक्षिण का ये ब्रिटेन कहलाता है, साउथ ब्रिटेन कहते हैं, और इसकी खोज सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में जेम्स कुक के द्वारा की गई थी। यह ऑस्ट्रेलिया से दक्षिण पूर्व दिशा में लगभग 2000 किलोमीटर के दूरी पर प्रशांत महासागर में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया तथा New Zealand के बीच तस्मान सागर स्थित है। New Zealand का कुल एरिया लगभग दो लाख अड़सठ हजार छह सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर है। यह ओसेनिया का बृहत्तम द्वीप समूह है, बड़ा द्वीप समूह है। इसमें दो प्रमुख द्वीप, उत्तर द्वीप और दक्षिणी द्वीप शामिल हैं, जो कुक जल संधि के द्वारा अलग होते हैं। देखिए, उत्तरी द्वीप दक्षिणी द्वीप की अपेक्षा छोटा है। जो उत्तरी आइलैंड है वो दक्षिणी आइलैंड की अपेक्षा छोटा है, लेकिन इसमें अधिकांश जनसंख्या रहती है, निवास करती है। New Zealand में अनेक लघु द्वीप जैसे कि Stewart, Great Barrier, Mercury, Solander आदि, ये सभी जो है लघु द्वीप है New Zealand में। New Zealand के दक्षिणी द्वीप की खोज 1642 में डच नाविक एबेल जानसूजन तस्मान के द्वारा की गई थी। यहां बसावट सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में ब्रिटिश नाविक कैप्टन कुक के आगमन के बाद प्रारंभ हुई। अगर बात करें तो याद रखिएगा 6 फरवरी 1840 ईस्वी को, कब? 6 फरवरी 1840 ईस्वी को यहाँ के स्थानीय माओरी लोगों के द्वारा जो है ब्रिटेन के बीच वैतांगी की संधि के साथ New Zealand राष्ट्र की स्थापना की गई। New Zealand के जो भौतिक लक्षण हैं, भौतिक लक्षण के बारे में अगर बात करें तो New Zealand गोंडवाना लैंड का भाग था, जो लगभग 345 से 200 मिलियन वर्ष कार्बोनिफेरस युग में अलग हुआ। यह एक पर्वतीय देश है। यहाँ का प्रमुख पर्वत दक्षिणी द्वीप में स्थित हिमाच्छादित दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रेणी उत्तर पूरब से दक्षिण पश्चिम दिशा में फैला हुआ है, विस्तृत है, जिनका निर्माण समुद्र तल से उन्मजन के क्रिया के द्वारा जो है, इमरजेंस के क्रिया के द्वारा मतलब कि हुआ था। समुद्र तल से उन्मजन के क्रिया के द्वारा इसका निर्माण हुआ था, या इमरजेंस के क्रिया के द्वारा इसका निर्माण हुआ। इसके तीव्र ढालों से अनेक ग्लेशियर निकलते हैं, हिमनद निकलते हैं। इस श्रेणी में स्थित New Zealand की सर्वोच्च चोटी माउंट कुक, जिसकी ऊंचाई 3748 मीटर है, तथा माउंट तस्मान दूसरी सर्वोच्च चोटी है। तो माउंट कुक सर्वोच्च चोटी है, दूसरी जो सर्वोच्च चोटी है वह है माउंट तस्मान, इसकी ऊंचाई तीन हजार चार सौ संतानवे मीटर है। यहाँ के मूल निवासी माओरी कुक शिखर को ओरंगो कहते हैं, जिसका अर्थ होता है मेघ वेधक। मेघ वेधक। दक्षिण द्वीप के दक्षिणी पश्चिमी तट रेखा अत्यधिक कटे फटे फियोर्ड तट से निर्मित है। यहीं पर New Zealand का विशालतम राष्ट्रीय उद्यान फियोर्डलैंड स्थित है। देखिए, ओटागो के पठार के उत्तर में तट के समानांतर कैंटरबरी का मैदान जो है आ, मतलब कि स्थित है, याद रखिएगा। और उत्तरी द्वीप की स्थलाकृति का निर्माण जो है अधिकांशतः ज्वालामुखी की क्रिया के द्वारा संपन्न हुआ है। और उत्तरी द्वीप पर सापेक्ष क्या होता है, जो उत्तरी द्वीप है सापेक्षतः कम ऊंची पहाड़ियां, कम, याद रखिए कम ऊंची पहाड़ियां जो है मिलती हैं, जो अवसादी शैलों में वलन क्रिया के द्वारा निर्मित हुई है। देखिए मैप को आ, कुछ सेकंड बाद जो है हम लोग DISCUSS कर लेंगे, तो पहले इस लाइन को पूरा कर लेते हैं। इस द्वीप की प्रमुख श्रेणी जो है किम नावा, याद रखिए किम नावा, इस द्वीप की जो प्रमुख श्रेणी है वो कौन सी है, किम नावा है, जिसके दक्षिण में माउंट इमोट एक स्वतंत्र पर्वत शिखर है। उत्तरी द्वीप का उत्तरी भाग मैदानी और समतल है, पश्चिमी भाग में तराना का मैदान और मध्य भाग में लावा निर्मित पठार विस्तृत हैं। मध्यवर्ती पठार पर उरुआपेहू, देखिए जो मध्यवर्ती पठार है इस पर रुआपेहू एक सक्रिय ज्वालामुखी जो है स्थित है, एक्टिव वोल्केनो जो है आ, मतलब कि स्थित है रुआपेहू। इसके बाद देखिए जो मैप है यहाँ पे जो New Zealand का जो राजनीतिक मैप है आप देख सकते हैं, इधर उत्तरी अंतरीप है, ये ऑकलैंड है, वकाटो है, इधर ये जो है आपका प्लेंटी की खाड़ी है, इधर जो है ये वाला एरिया जो है हॉक की खाड़ी है, ये है आपका नेल्सन यहाँ पे है ये वाला, इधर है तस्मान। इसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे है वेलिंगटन, कैंटरबरी, ये पश्चिमी घाट है, पश्चिमी तट, इधर ओटागो है और इधर दक्षिणी द्वीप है। इसके बाद अगर बात करें तो New Zealand के जो प्राकृतिक मैप है इसको भी एक बार देख लीजिए। देखिए तवापो जो झील है, याद रखिएगा तवापो झील, ये जो है ये New Zealand की सबसे बड़ी झील है तवापो। माउंट कुक New Zealand की उच्चतम चोटी है, यहां पे कुक जल संधि है ये वाला एरिया जो है, और इधर वेलिंगटन है, यहाँ पे हॉक की खाड़ी है, ये आपका रुआपेहू है। पूर्वी अंतरीप, इधर श्वेत द्वीप है, इधर प्लेंटन प्लेंटी की खाड़ी है, इधर बैरियर बृहद बैरियर द्वीप है, इधर उत्तरी अंतरीप है। इसके बाद अगर बात करें तो फोवेक्स जल संधि ये वाला एरिया है।
तो इसको एक बार अच्छे से आप लोग जो है एनालिसिस करके आगे बढ़िएगा। इसके बाद अपवाह के बारे में अगर बात करें तो New Zealand में बहुत से झील और छोटी तथा तीव्रगामी नदियां बहती हैं। New Zealand में बहुत सारे झील हैं, छोटी भी हैं, और ये छोटी झील तीव्र गति से जो है बहती हैं। यहाँ के अधिकांश झीलें ज्वालामुखी क्रेटर झीलें हैं, ठीक है। ज्वालामुखी क्रेटर, ज्वालामुखी के क्रिया के बाद जो स्थलाकृति का निर्माण हुआ, जिसमें जल का जमाव हुआ, उसे ज्वालामुखी क्रेटर कहते हैं। उत्तरी द्वीप पर टापो झील, टापो झील है जिसका कुल एरिया लगभग 606 वर्ग किलोमीटर है और रातोरा द्वितीय विशालतम झील है जो ज्वालामुखी क्रेटर में स्थित है, ठीक है। देखिए वाइकोर मोआना, तारावेरा, ओकालाइना और रातोइती आदि जो है ये उत्तरी द्वीप पर स्थित अन्य झीलें हैं। दक्षिणी द्वीप पर अगर बात करें तो वेयानु सबसे बड़ी झील है तथा ब्रूनर, कोलरिज, पुकाकी, वनाका ये सभी दक्षिणी द्वीप पर स्थित अन्य झीलें हैं। देश की सबसे बड़ी नदी वेगाटो, याद रखिएगा देश की सबसे बड़ी नदी जो है वेगाटो, ये उत्तरी द्वीप में प्रवाहित होती है जिसकी कुल लंबाई लगभग 440 किलोमीटर है। और वांगानुई, रानगी, टिकेई, मानवतु, राने टिकेई ये सभी उत्तरी द्वीप की प्रमुख नदियां हैं। तो ये कलुथा, जो कलुथा है ये दक्षिण द्वीप की सबसे लंबी नदी है जिसकी कुल लंबाई 338 किलोमीटर है। कुक, तायरी, क्लेरेंस, बुलर आदि दक्षिणी द्वीप की अन्य नदियां हैं। New Zealand की जलवायु के बारे में अगर बात करें तो यहाँ की जलवायु पर पर्वतों और सागरीय स्थिति का गहरा प्रभाव पड़ता है। पर्वत और सागरीय जो स्थितियां हैं, जो सागरीय जलवायु है, इनका गहरा प्रभाव पड़ता है New Zealand के जलवायु पर। New Zealand दक्षिणी गोलार्ध में शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है, याद रखिएगा। इस देश की जलवायु शीतोष्ण आर्द्र है। यहाँ पर जो है वर्ष भर मृदु तापमान और नम मौसम रहता है। मृदु तापमान यानी बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर नहीं रहता है, सामान्य सा तापमान, और यहाँ का जो मौसम होता है नम हो, होता है, आर्द्रता युक्त होता है। दक्षिणी गोलार्ध में स्थित होने के कारण यहाँ जनवरी फरवरी सबसे गर्म महीने होते हैं, जबकि जुलाई सबसे ठंडा महीना होता है। तस्मान सागर की ओर से चलने वाली पछुआ पवनों के द्वारा जो है यहाँ पर वर्षा होती है और सबसे अधिक तथा सबसे कम वर्षा दक्षिणी द्वीप में होती है। इसीलिए दक्षिणी द्वीप पर देश के आर्द्रतम तथा शुष्कतम क्षेत्र स्थित है। तटीय भागों में ग्रीष्मकालीन औसत तापमान 20 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है, जबकि शीतकालीन तापमान का औसत जो है 16 डिग्री सेंटीग्रेड है।
ऊंचे पर्वतीय भागों में कड़ी सर्दी पड़ती है, याद रखिएगा। प्राकृतिक वनस्पति के बारे में अगर बात करें तो New Zealand का 23 परसेंट क्षेत्र वनाच्छादित है। यहाँ कठोर और कोमल लकड़ी वाले दोनों प्रकार के वृक्ष उगते हैं। यहाँ के देसी मूल के वृक्षों के, जो देसी मूल के वृक्ष हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे अगर बात करें तो देसी मूल के जो वृक्ष हैं, इन वृक्षों में पूका, कौरी सम्मिलित हैं। यहाँ की कौरी पाइन विश्व की सबसे कोमल लकड़ी में से एक है। कौरी पाइन जो है विश्व में जितने भी कोमल लकड़ियां हैं उनमें से ये एक है। Red pine, white pine, black pine ये अन्य कोमल लकड़ियों के वृक्ष हैं। कठोर लकड़ियों में लावा महत्वपूर्ण है, ठीक है। दक्षिणी द्वीप पर सदापर्णी तथा शकुनधारी किस्मों की प्रधानता है। ये सदापर्णी और शकुनधारी क्या है? ये वृक्षों के प्रकार हैं। उत्तरी द्वीपों पर पर्णपाती किस्मों की प्रधानता, यानी यहाँ पे जो पर्णपाती वन है जैसे ओक, एल्म, मेपल, चेस्टनट, ये आदि वृक्ष जो है यहाँ पे पाए जाते हैं। कृषि और पशुपालन के बारे में अगर बात करें, देश के कुल क्षेत्रफल का 50 प्रतिशत तथा कुल कृषिगत भूमि के 90 प्रतिशत क्षेत्र पर प्राकृतिक चरागाह जो है मिलते हैं। जो प्राकृतिक चरागाह है वो मिलते हैं जहां भेड़ और मवेशी को चराए जाते हैं। दक्षिणी द्वीप का कैंटबरी का मैदान देश का सबसे उपजाऊ भाग है। यहाँ की जो मिट्टी है काफी मतलब कि अनुकूल है, उपजाऊपन में उपजाऊपन है यहाँ की मिट्टी। यहाँ पर गेहूं, जौ, सब्जी, फल और चारा का जो है मतलब कि कह सकते हैं कृषि की जाती है, चारा को उगाया जाता है। और कैंटबरी मैदान में कोरोडेल में भेड़ पालन के चार क्षेत्र हैं। कौन कौन से? तो मध्य ओटागो का पठार, कैंटबरी का मैदान, तारानाकी मानावातु क्षेत्र और उत्तरी द्वीप का पूर्वी मैदान। इसके अतिरिक्त पर्वतीय ढालों और पठारी क्षेत्र में भी भेड़ें पाली जाती है। दक्षिणी द्वीप के पर्वतीय चारागाहों में भेड़ पालन अत्यधिक प्रचलित है, जबकि उत्तरी द्वीप पर गायें पाली जाती हैं। New Zealand में भेड़ पालन मुख्यतः मांस और ऊन के लिए किया जाता है। इस द्वीप पर सर्वोत्तम किस्म की मेरिनो भेड़ पाली जाती है। New Zealand में डेयरी उद्योग उत्तरी द्वीप के तारानाकी के मैदान, जिन्सबर्ग क्षेत्र तथा ऑकलैंड क्षेत्र में तथा दक्षिणी द्वीप पर ओटागो के पठार तथा नेल्सन क्षेत्र में विकसित है। New Zealand में डेयरी उद्योग के उन्नत होने के प्रमुख कारण क्या क्या है? तो New Zealand में जो डेयरी उद्योग है इसके उन्नत होने के जो पहला कारण है, यहाँ का जो जलवायु है उत्तम शीतोष्ण है, शीतोष्ण आर्द्र जलवायु है। और यहाँ की जो चारा है।
जो पशुओं को खिलाया जाता है, पौष्टिक से भरपूर होता है। उत्तम किस्म की होल्स्टीन तथा जर्सी गायें जो अधिक दूध देती हैं, ठीक है। छोटे पशु फार्मों का वैज्ञानिक प्रबंधन होता है। पशु फार्मों के निकट डेयरी प्लांटों की स्थापना की जाती है। विदेशों में दूध उत्पादों का बड़ा बाजार है, इसीलिए यहाँ पर यानी New Zealand में डेयरी उद्योग उन्नत होने का जो है आ, कारण है। डेयरी उद्योग यहाँ पे काफी मतलब कि सुविकसित है। जनसंख्या और नगरीकरण के बारे में अगर बात करें तो New Zealand के अधिकतर, New Zealand जो है, New Zealand में अधिकतर यूरोपियन और कुछ माओरी मूल के लोग को जो है निवास स्थान है या ये लोग यहाँ पे बसे हुए हैं। यूरोपीय लोगों में अधिकतर इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के मूल निवासी हैं। माओरी लोग यूरोपियन को पकेहा कहते हैं। जो माओरी लोग हैं यूरोपियन को पकेहा कहते हैं। माओरी भाषा में पकेहा का अर्थ शोषण करने वाला होता है। उत्तरी द्वीप में स्थित ऑकलैंड देश का सबसे बड़ा नगर है। वेलिंगटन देश की राजधानी नगर है, याद रखिएगा। और इसके बाद अगर बात करें तो इसी द्वीप पर एक अन्य नगर नेपियर स्थित है। दक्षिणी द्वीप पर हैमिल्टन, क्राइस्टचर्च, डुनेडिन अन्य प्रमुख नगर है। कीवी New Zealand का राष्ट्रीय पंछी है। कीवी, कीवी New Zealand का राष्ट्रीय पंछी है, याद रखिएगा। इसके बाद Melanesia के बारे में DISCUSS कर लेते हैं। प्रशांत महासागर के सबसे पश्चिमी द्वीप पर जो है या द्वीप समूह एवं द्वीपों को Melanesia कहते हैं। तो प्रशांत महासागर के सबसे पश्चिमी द्वीप के जो द्वीप समूह है या द्वीपों के जो समूह है इसको Melanesia कहते हैं। यह प्रदेश इंडोनेशिया और फिलीपींस के बीच स्थित है। न्यू गिनी द्वीप इस सांस्कृतिक प्रदेश का पश्चिमी द्वीप माना जाता है। इसमें इंडोने, इसमें इंडो, सॉरी, इसमें इंडोनेशिया का Irian Jaya, Papua New Guinea, Solomon, Vanuatu, Caledonia और फिजी सम्मिलित हैं। न्यू गिनी के पूर्वी भाग को पापुआ एवं पश्चिमी भाग को इरियन कहते हैं। इरियन इंडोनेशिया का एक प्रांत है, जबकि पूर्वी भाग पापुआ न्यू गिनी एक स्वतंत्र कंट्री है। सोलोमन द्वीप समूह तथा न्यू कैलिडोनिया, सोलोमन द्वीप समूह और न्यू कैलिडोनिया Melanesia का महत्वपूर्ण भाग है, अंग है। इन द्वीपों में 43% जनसंख्या Melanesia की है और 7% फ्रेंच मूल की है। अधिकतर जनसंख्या, अधिकतर जो जनसंख्या पॉपुलेशन है वो राजधानी नूमी में रहती है। Melanesia के पूर्वी भाग में फिजी द्वीप समूह है जिसकी राजधानी सुआ है। गन्ने की खेती करने के लिए शुगर केन यानी जो गन्ना होता है इसकी कृषि करने के लिए 19वीं सदी में बहुत से भारतीय मूल के लोग यहाँ पर आकर बस गए थे। वानुअतु, वानुअतु 80 ज्वालामुखी द्वीपों का एक समूह है जिसे न्यू हेब्राइड कहा जाता था। यह 1980 में स्वतंत्र हुआ और इसकी राजधानी पोर्ट विला है।
Micronesia के बारे में अगर बात करें तो Micronesia प्रशांत महासागर का एक संघीय राज्य है। इसमें चार द्वीप समूह सम्मिलित है, जैसे उत्तरी मरियाना, कैरोलिना, मार्शल और गिलबर्ट द्वीप समूह। तो Micronesia प्रशांत महासागर का एक संघीय राज्य है। इसमें चार द्वीप समूह शामिल होते हैं या इसमें चार द्वीप समूह जो है सम्मिलित हैं। कौन कौन? उत्तरी मारियाना, कैरोलिना, मार्शल और गिलबर्ट द्वीप समूह, जो फिलीपींस के पूर्व में स्थित है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये द्वीप जो है अमेरिका के अधिकार क्षेत्र में रहे और बाद में संयुक्त राष्ट्र संघ के संरक्षण में ट्रस्टी राज क्षेत्र के रूप में शांति द्वीप समूह बने। उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में कैरोलिन और कुछ अन्य द्वीपों ने मिलकर Micronesia के रूप में संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता को ग्रहण की थी। Micronesia का सबसे बड़ा द्वीप गुआम या गोम है। यहाँ के ऊंचे द्वीपों की मिट्टी अधिक उपजाऊ है। मार्शल द्वीप समूह के बिकनी द्वीप पर संयुक्त राज्य अमेरिका ने अपने न्यूक्लियर हथियारों का परीक्षण किया था। इसके बाद अगर बात करें तो Polynesia है। Polynesia और Polynesia जो है ये जो है Melanesia और Micronesia के पूर्व में Polynesia द्वीप समूह जो है विस्तृत है। Polynesia में बहुत से द्वीप समूह हैं। इसके मुख्य द्वीपों में हवाई, समाओ, टोंगा, तुवालू, पूर्वी किरिबाती आदि मुख्य हैं। इन द्वीपों को हरी मणि की उपमा दी गई है। इन द्वीपों में हवाई द्वीप समूह अमेरिका का पचासवां राज्य है। टोंगा द्वीप ने 1970 में स्वतंत्रता प्राप्त की, जो 1999 में संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य राष्ट्र बना। किरिबाती के बारे में अगर बात करें तो किरिबाती एक स्वतंत्र गणराज्य है जो Micronesia का एक भाग है। यह मध्य प्रशांत महा, याद रखिएगा, यह जो है किरिबाती मध्य प्रशांत महासागर में स्थित तैंतीस मूंगा, तैंतीस थर्टी थ्री कोरल आइलैंड मूंगा द्वीपों का एक समूह है। इनमें से 21 द्वीपों पर जनसंख्या की बसावट है, यानी 21 जो आइलैंड है यहाँ पे जनसंख्या निवास करती है, जनसंख्या रहती है, गुजर बसर करती है और शेष द्वीप जो है वो निर्जन है, यानी यहाँ पर पॉपुलेशन नहीं है। किरिबाती की अस्थायी जनसंख्या लगभग 1.10 लाख, यानी अगर बात करें तो 2015 के अनुसार किरिबाती में जो पॉपुलेशन थी लगभग कितनी, 1.10 लाख। देखिए इसमें से आधी से अधिक जनसंख्या राजधानी तवारा में निवास करती है, तो किरिबाती की राजधानी तवारा है। किरिबाती द्वीप समूह के जो प्रमुख भाग हैं जैसे गिलबर्ट द्वीप समूह, फिनिक्स द्वीप समूह और लाइन द्वीप समूह। तेजी से समुद्री जल स्तर का बढ़ना यहाँ का सबसे बड़ा पर्यावरणीय संकट है।
जब समुद्री जल स्तर बढ़ता है तो यहाँ पर खतरा मंडराने लगता है, जो पर्यावरणीय संकट है वो काफी आ, मतलब कि ज्यादा भयावह होने लगता है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र अंतर सरकारी समूह ने संभावना व्यक्त की कि वैश्विक तापमान यानी जो ग्लोबल वार्मिंग है इसके कारण दो हजार सॉरी मतलब कि 2100 तक यहाँ का 2000 कह सकते हैं एक सौ, दो हजार एक सौ तक यानी 2100 तक यहाँ का समुद्री जल स्तर 50 सेंटीमीटर ऊपर उठ जाएगा। इस प्रकार यहाँ के द्वीपों के जलमग्न होने का संकट विद्यमान है। तुवालू के बारे में अगर बात करें तो तुवालू नौ छोटे छोटे द्वीपों का एक समूह है। यह दक्षिण प्रशांत महासागर में हवाई द्वीप और ऑस्ट्रेलिया के बीच में स्थित है। तो हवाई द्वीप और ऑस्ट्रेलिया के मध्य में यह स्थित है। इन द्वीपों की कोई भी भाग समुद्र स्तर से 4.5 मीटर से अधिक ऊंचा नहीं है। इसीलिए जलवायु परिवर्तन के कारण बढ़ता जलस्तर इस देश के अस्तित्व के लिए एक गंभीर संकट है। तुवालू की राजधानी फुनाफुटी है। पहले यह देश का एक ब्रिटिश उपनिवेश था जो वर्ष 1978 में स्वतंत्रता प्राप्त किया और 2000 में यह संयुक्त राष्ट्र का 189वां यानी एक सौ नवासीवां सदस्य बना, मेंबर बना। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में अंटार्कटिका के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, जो क्विज ग्रुप है, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम है, अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज आप लोग ज्वाइन कीजिए। कोई भी डाउट हो किसी भी टॉपिक में, किसी भी पॉइंट में या किसी भी क्वेश्चन में आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फेसबुक पेज पे या इंस्टाग्राम के पेज पे जाकर वहां पर कन्वर्सेशन कर सकते हैं। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।